क्या आप जानते हैं कि आज के समय में हमारा website mobile friendly होना ज़रूरी है? तो आखिर ये mobile friendly है क्या, यह कैसे होता है? तो इस वीडियो के आखिरी तक आप बने रहिएगा ताकि जो भी मैं स्टेप बताऊं उसे आप फॉलो कर सके और आप भी अपने website को mobile friendly बनाएं। जी हाँ, मेरा नाम preeti varma है और मैं Digital Srot की रचयिता हूँ। मैं एक वेब डेवलपर भी हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि हमारा website mobile friendly कैसे होगा और उसे हम किस तरह से एक सुंदर सा एडजस्टमेंट करके हम अपने website को mobile friendly बनाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसे व्यू कर सके, क्योंकि आज के समय में ज़्यादा से ज़्यादा लोग मोबाइल ही यूज करते हैं कोई चीज़ सर्च करने के लिए। तो हमारा website अगर सर्च में आता है, अगर उस टॉपिक से सर्च हो रहा है और हमारा website mobile friendly नहीं होगा तो व्यूअर हमारे website पे नहीं आएंगे। तो चलिए मैं अपना स्क्रीन शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों को दिखा सकूं कि कैसे हम mobile friendly website बनाते हैं। यह हमारा website है, एक तय website बना हुआ है। तो चलिए इसे हम पहले डैशबोर्ड पे अपने चलते हैं। डैशबोर्ड पे चल के यहाँ पे साइड में बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे हम पेजेज में जाएंगे और पेजेज में जाने के बाद होम पेज पे जाएंगे, एडिट विथ एलिमेंटर। अगर आप चाहे तो एक अलग से भी जब आप website बना रहे हैं तो इसे आप टेस्ट कर सकते हैं और इसे आप बना सकते हैं ताकि आपका mobile friendly website हो। तो वह कहाँ से हम करते हैं और किस तरह से करेंगे, किन किन बातों को हमें ध्यान में रखना होगा, ये सभी कुछ हम देखेंगे। अभी देखिए, अभी ये हमारा डेस्कटॉप मोड में है मोबाइल website. यहाँ पे आप आइएगा नीचे में लेफ्ट साइड में, तो यहाँ आइकॉन दिखेगा आपको रिस्पॉन्सिव मीडिया। यहाँ पे जब हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखिएगा डेस्कटॉप, टैब और मोबाइल। मोबाइल पे क्लिक करने के बाद हमारा यहाँ digital India number one digital agency, अगर यह इसे अगर बड़ा करना है हमें तो इसे स्टाइल में जाएंगे और यहाँ से इसे हम बड़ा कर लेंगे।
यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यह हमारा जो कंटेंट है यह ऊपर नीचे है, तो इसे हम शेप में लाएंगे। तो इसे हम कैसे शेप में करेंगे, तो सबसे पहले हम में जाएंगे और यहाँ से इसे हम जब आप मोबाइल में चेंज कीजिएगा तो यह आपके, आपके डेस्कटॉप वाले मोड में चेंज नहीं होगा। तो हम सिर्फ मोबाइल में चेंज करेंगे, डेस्कटॉप मोड पे इसे नहीं चेंज करेंगे। तो इस तरह से हम इसे बड़ा छोटा कर सकते हैं। आप देखिएगा कि इसी तरह से हम इन सभी को चेंज कर सकते हैं। अब इसे अपडेट कर देते हैं। अपडेट करने के बाद आप देखिएगा कि यह मोबाइल वर्जन में है। अभी हम अगर डेस्कटॉप वर्जन में जा रहे हैं तो डेस्कटॉप में हमारा कोई भी चेंजेज नहीं हुआ है। आप देख रहे हैं मोबाइल वर्जन में अगर हम फोटो में जाते हैं, अभी चलिए अभी मैं आपको एक दूसरे, दूसरा आपको मैं पेजेज पे दिखाती हूँ कि यह कैसे, अगर हमारा होम पेज है तो होम पेज पे हम कैसे करेंगे इसे। यहाँ पे लोडिंग हो रहा है। फिर से हम इसे अभी हम होम पेज में थोड़ा चेंजेज करके आपको मैं बताऊंगी। यहाँ से जाएंगे हम फिर मोबाइल में, और मोबाइल में जाने के बाद यहाँ पे देखिए सभी आइकॉन छोटा बड़ा सा है, तो इसे हम थोड़ा सा साइज में इस तरह से हम इसका साइज बड़ा छोटा कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे है इसे हमें एक लाइन में करना है, तो यहाँ स्टाइल में जाएंगे, यहाँ टाइपोग्राफी में, यहाँ पे साइज में जाएंगे। अभी आप देखिएगा कि एक गैप ज़्यादा दिख रहा है, तो क्या करेंगे, यहाँ से इसे गैप को कम करेंगे। देखिए इस तरह से हम इसे चेंज कर सकते हैं। हर एक आप सेक्शन को चेंज कर सकते हैं। अगर इसे हमें सेंटर में करना है तो हम यहाँ से इसे सेंटर में कर देंगे। छोटा बड़ा साइज सभी कुछ हम इस मोबाइल वर्जन में कर सकते हैं, हम टैब वर्जन में भी कर सकते हैं उस चेंजेज को। और जो भी आप चेंजेज कीजिए, देखिए यहाँ पे टैब वर्जन में है तो यहाँ तीन स्टेप में आ जा रहा है, तो इसे भी हम चेंज कर सकते हैं, लेकिन हमारा डेस्कटॉप वर्जन में चेंज नहीं होगा। जिस भी वर्जन में अगर आप चेंज कर रहे हैं तो आपको वहां पर अपडेट करना बहुत ही जरूरी है। जब अगर आप अपडेट नहीं कीजिएगा तो आपका वह फिर से आपका मोबाइल वर्जन में जाइएगा तो ठीक नहीं दिखेगा। तो इसलिए जब भी आप मोबाइल वर्जन में उसे कीजिए तो सेट कीजिए, उसे चेंज कीजिए, तो वहाँ उसे जरूर अपडेट कर दीजिए। तो आज आप जाने कि हम अपने website को कैसे मोबाइल वर्जन में mobile friendly बना सकते हैं, जिससे हमारे व्यूअर आसानी से मोबाइल पे भी उसे हमारे website को पढ़ सके, हमारे website पे आके जो उन्हें रिक्वायरमेंट है वह देख सके। तो website से जुड़ी हुई छोटी बड़ी जानकारी मैं लेकर आती हूँ और आती रहूंगी। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए, ताकि जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास आए और आप उसे देख सकें। अगर आपको यह वीडियो यूजफुल लगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि जो लोग इसके बारे में नहीं जानते वह भी जाने और इसका बेनिफिट उठा सके। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।